Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जैव विविधता यानी biodiversity से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं एग्जाम में, उनको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो आपके Uttarakhand Van daroga के एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि कई सारे ऐसे प्रश्न इसमें इंपॉर्टेंट ऐसे प्रश्न हैं जो कि आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसमें जैव विविधता biodiversity का क्या अर्थ है? तो जो biodiversity होती है इसका अर्थ होता है एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतुओं की उपस्थिति biodiversity कहलाती है। ठीक है, यानी कि एक पर्टिकुलर क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के जो भी प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं इनकी जो उपस्थिति होती है, यानी कि जब presence their presence in a particular area is known as biodiversity. ठीक है, तो किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप और जंतु मिलकर एक biodiversity का निर्माण करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है सर्वप्रथम जैव विविधता biodiversity शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो डायरेक्टली आपसे प्रश्न पूछा जाता है जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो वॉल्टर जी रोसेन ने इसका सर्वप्रथम प्रयोग किया था। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, वॉल्टर जी रोसेन ने biodiversity यानी जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। नेक्स्ट है किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है? ठीक है, यानी सर्वाधिक जो जैव विविधता देखने को मिलती है हमें वो किस क्षेत्र में देखने को मिलती है? तो वो देखने को मिलती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत सर्वाधिक जो जैव विविधता देखने को मिलती है वो मिलती है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है वन्य जीव अभ्यारण्य, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, राष्ट्रीय उद्यान आदि की स्थापना जैव विविधता को संरक्षित करने के लिए की जाती है। ठीक है, यानी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होते हैं, जो बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं या जो नेशनल पार्क्स होते हैं, इनका जो इनका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो होता है जो जैव विविधता यानी जो biodiversity है उसको संरक्षित करना, कंजर्व करना। ठीक है, नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा दशक दो हज़ार ग्यारह और बीस को किस रूप में घोषित किया गया था? तो दो हज़ार ग्यारह से बीस दो हज़ार बीस तक का जो वर्ष है ये जैव विविधता दशक के रूप में इसको घोषित किया गया था। नेक्स्ट है हॉटस्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो हॉटस्पॉट जो शब्द है इसका सर्वप्रथम प्रयोग किया था नॉर्मन मॉयर्स ने। ठीक है, नाइनटीन एटी एट में इसका प्रयोग किया था। हॉटस्पॉट पर्टिकुलरली एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पर जो है और जो डाइवर्सिटी होती है, biodiversity होती है, वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती है और जिसको कंजर्व करना मतलब कि जो जिसको संरक्षित करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हॉटस्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था नॉर्मन मॉयर्स ने। अब इसको हम थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। ऐसे क्षेत्र जो पारिस्थितिकी दृष्टि से अत्यधिक उत्पादक होते हैं तथा जहां स्थानीय जातियां यानी कि जो एंडेमिक स्पीसीज है इनकी उपलब्धता तथा जैव विविधता अधिक पाई जाती है। ठीक है, जैव विविधता हॉटस्पॉट कहलाते हैं। वर्तमान में विश्व में इसकी कुल छत्तीस जो है संख्या है। ठीक है, तो जो हॉटस्पॉट होते हैं, जैव विविधता वाले जो हॉटस्पॉट होते हैं वो ऐसे पारिस्थितिकी क्षेत्र होते हैं जो अत्यधिक उत्पादक होते हैं, यानी प्रोडक्टिव होते हैं और स्थानीय जातियां या की यहाँ पर उपलब्धता होती है। ठीक है, यानी कि एक पर्टिकुलर स्पीसीज़ की जो उस उस एरिया में पाए जाते हैं उनकी यहाँ पर क्या होती है, उपलब्धता होती है, यानी कि स्पीसीज से रिच होता है। ठीक है, और जैव विविधता यहाँ पर देखने को मिलती है अधिक। और पूरे वर्ल्ड में इस समय वर्तमान में जो है थर्टी सिक्स जो है हॉटस्पॉट इस समय उपलब्ध है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है कुल टोटल वर्ल्ड में कितने हॉटस्पॉट हैं, तो थर्टी सिक्स हॉटस्पॉट वर्तमान में है।
अगला है भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण कहाँ स्थापित किया गया है? तो भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण ये चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है और वर्ष दो हज़ार तीन में इसको स्थापित किया गया था। ठीक है, डायरेक्टली वन लाइनर प्रश्न आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं। भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण कहाँ स्थापित किया गया है? तो चेन्नई में स्थित है। अगला है भारत में लेहबेरी के नाम से कौन सी पर्णपाती झाड़ी प्रसिद्ध है? तो भारत में लेहबेरी के नाम से एक जो पर्णपाती जो झाड़ी है वो प्रसिद्ध है सीबकथॉर्न। ठीक है, सीबकथॉर्न इसको कहते हैं हम। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये जो है एक पर्णपाती झाड़ी है और इसको लेहबेरी के नाम से जाना जाता है, सीबकथॉर्न को। नेक्स्ट है भारत में अति सघन वन यानी हाईली डेंस फॉरेस्ट का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो जो हाईली डेंस फॉरेस्ट है यानी कि अति सघन वन जो पाए जाते हैं भारत में वो सर्वाधिक पाए जाते हैं अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है एम स्ट्रिप शब्द किसके संबंधित है? ठीक है, तो एम स्ट्रिप्स जो शब्द है ये बाघ अभ्यारण्य के रख रखाव से संबंधित है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। तो एम स्ट्राइप शब्द किससे संबंधित है? तो ये बाघ अभ्यारण्यों के रख रखाव से संबंधित है। अगला है भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए थे? ठीक है, तो जैव सुरक्षा उपसंधि पर भारत ने जो हस्ताक्षर किए थे वो तेईस जनवरी दो हज़ार एक को किए थे। इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अगला है प्रोसिपिस जूलीफोरा नामक पादप पर्यावरण को किस प्रकार हानि पहुंचाता है? तो एक प्लांट है प्रोसिपिस जूलीफोरा, ये जो प्लांट है ये क्षेत्र में किसी क्षेत्र में उगता है तो वहाँ की जो जैव विविधता है उसको कम कर देता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो आ सकता है आपसे कि जो इनमें से कौन सा ऐसा प्लांट है जो कि किसी पर्टिकुलर क्षेत्र में जो जैव विविधता है उसको अफेक्ट करता है, तो वो है प्रोसिपिस जूलीफोरा। ठीक है, ये उसको जो जैव विविधता है उसको कम कर देता है उस पर्टिकुलर क्षेत्र की। अगला है भारत में सिंह पुच्छ वानर यानी जो मैकॉक है के प्राकृतिक आवास कहाँ देखने को मिलते हैं? ठीक है, तो भारत में जो सिंह पुच्छ वानर है जिसको हम मैकॉक कहते हैं, इसके प्राकृतिक आवास तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में देखने को मिलते हैं। इस टाइप के भी प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जो अलग अलग स्पीसीज है जो इस रेयरली कहीं देखने को मिलती है तो उनसे रिलेटेड भी आपसे प्रश्न यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है भारत सरकार द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया था? तो जो भारत सरकार है इन्होंने जैव विविधता अधिनियम जो गवर्नमेंट है इंडिया की कब पारित किया था? तो वर्ष दो हज़ार दो में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्टली आपसे पूछा जा सकता है। भारत ने जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो में पारित किया था। अगला है किस पक्षी के विलुप्त हो जाने के कारण मॉरिशस में सिडरॉक्सी ग्रैंडिफोरा नामक पादप प्रजाति भी विलुप्त हो गई थी? तो अच्छा प्रश्न है भी। तो किस पक्षी के विलुप्त हो जाने के कारण जो मॉरिशस है वहाँ पर एक जो पादप प्रजाति थी सिडरॉक्सी ग्रैंडिफोरम ये भी विलुप्त हो गई थी। तो ये डोडो पक्षी इसके विलुप्त हो जाने से जो ये ये प्लांट है सिडरॉक्सी ग्रैंडिफोरम ये भी विलुप्त हो गया था। नेक्स्ट है भारत का प्रथम समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? यानी भारत का जो प्रथम जो फर्स्ट मरीन नेशनल पार्क है वो कहाँ स्थित है? तो वो है कच्छ की खाड़ी में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। First marine national park Bharat का यानी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान पहला कच्छ की खाड़ी में था और कच्छ की खाड़ी आपको पता है ये गुजरात में स्थित है।
अगला इंपॉर्टेंट है, भारत में चार जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्रों का चयन किया गया है। पहला है पश्चिमी घाट, दूसरा है इंडो बर्मा क्षेत्र, तीसरा है पूर्वी हिमालय और चौथा है इसमें सुंडालैंड जो कि निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है इनमें से कौन सा एक जैव विविधता हॉटस्पॉट है। तो चार है टोटल भारत में, पश्चिमी घाट, इंडो बर्मा क्षेत्र, पूर्वी हिमालय और सुंडालैंड। नेक्स्ट है फ्लाइंग फॉक्स अर्थात उड्डयन वलगुल, जिसे ग्रेट इंडियन फ्रूट बैट के नाम से भी जाना जाता है, ये क्या है? तो ये एक चमगादड़ की एक प्रजाति है, ठीक है। तो आ सकता है ग्रेट इंडियन फ्रूट बैट इसे ये किसकी एक प्रजाति है? तो ये चमगादड़ की एक प्रजाति है जिसको हम फ्लाइंग फॉक्स भी कहते हैं। अब नाम से आप कंफ्यूज हो सकते हो फ्लाइंग फॉक्स है करके, लेकिन ये जो है एक चमगादड़ की एक प्रजाति है, ठीक है। तो आपसे ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है रेड डाटा बुक अर्थात रेड लिस्ट किस संगठन से संबंधित है, ठीक है। जो रेड डेटा बुक है जो ये आई सी यू एन से संबंधित है। इसमें जो भी इंडेंजर्ड स्पीसीज होते हैं या जो विलुप्त होने के कगार पर होते हैं उनकी यहाँ पर एक लिस्ट तैयार की जाती है, ठीक है। कौन सी औषधि मेडिसिन जो है गिद्धों की संख्या की कमी के लिए उत्तरदायी है? जो गिद्ध है यानी वल्चर्स जो होते हैं उनकी जो संख्या में कमी आ रही है वो किस मेडिसिन की वजह से हो रहा है? तो वो हो रहा है दोस्तों डाइक्लोफिनेक सोडियम। इसके जो है कंजम्पशन से यानी कि जो किसी एनिमल खाते हैं तो उनमें वो मेडिसिन के देखने को मिलता है और उनके थ्रू ये उस डेड जो एनिमल्स है उसके थ्रू ये इनमें भी देखने को मिलते हैं, जो कि इनके लिए क्या करता है, प्रॉब्लम करता है और इनकी जो है उससे डेथ हो सकती है। तो इससे जो डाइक्लोफिनेक सोडियम है इस मेडिसिन की वजह से जो है गिद्धों की संख्या में कमी देखने को मिली है। नेक्स्ट है भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय जो है हेडक्वार्टर ये है बल्लभगढ़ हरियाणा में। अगला है वृक्ष पर रहने वाले किस स्तनधारी का जूलॉजिकल नाम एलुरस फ्लैंगस है, ठीक है। तो कौन सा ऐसा स्तनधारी जो वृक्ष यानी पेड़ों पर रहता है, इसका नाम है दोस्तों रेड पांडा, ठीक है। रेड पांडा जो है ये एक ऐसा स्तनधारी है जो कि वृक्ष पर यानी पेड़ पर रहता है और इसका नाम क्या है, जूलॉजिकल नेम एलुरस फ्लैंगस। भारत में रेड पांडा के प्राकृतिक आवास कहाँ पाए जाते हैं? तो भारत में जो रेड पांडा है ये कहाँ देखने को मिलता है? तो उत्तर पूर्वी भारत के उप हिमालयी क्षेत्र में देखने को मिलता है। आपसे डायरेक्टली ये प्रश्न पूछा जा सकता है, रेड पांडा भारत के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो उत्तर पूर्वी भारत है जो उसके उप हिमालयी क्षेत्रों में ये देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट है दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो इस टाइप के प्रश्न आपसे बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। जो पर्टिकुलर कोई नेशनल पार्क है वो स्पेसिफिक किस पर्टिकुलर स्पीसीज के लिए प्रसिद्ध है, तो इस टाइप से आपसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जो दाचिंगम है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है, ये किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हंगुल मृग के लिए संरक्षित इसको किया गया है। तो इंपॉर्टेंट है, हंगुल मृग के लिए संरक्षित किया गया है दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान। अगला है भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का सर्वाधिक ऊंचाई पर यानी सबसे हाइट पर जो स्थित राष्ट्रीय उद्यान है वो है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, जो कि लद्दाख में स्थित है और ये सबसे बड़ा भारत का राष्ट्रीय उद्यान भी है।
अगला है किस समूह के जीव अमोनिया को नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं? तो किस समूह के जो जीव हैं वो अमोनिया को नाइट्रेट में कन्वर्ट करते हैं, वो होता है नाइट्रोसोमोनास, ठीक है, नाम से लग रहा है नाइट्रोसोमोनास। तो ये जो है ये अमोनिया को नाइट्रेट में परिवर्तित कर देते हैं। अगला है धान का पौधा नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करता है? तो जो धान का पौधा है वो नाइट्रोजन को अमोनिया के रूप में ग्रहण करता है, ठीक है, यानी अमोनिया के फॉर्म में वो उसको एब्जॉर्ब करता है। अगला है जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में रासायनिक तत्वों का प्रवेश किस माध्यम से होता है? तो जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र है जो, उसमें जो केमिकल जो होते हैं, उन जो केमिकल एलिमेंट होते हैं उनका जो प्रवेश होता है वो किसके माध्यम से वो अपने अंदर अवशोषित करते हैं? तो वो पौधों की जड़ों के द्वारा, ठीक है। तो प्लांट्स जो अपने हैं रूट्स के थ्रू जो भी एलिमेंट होते हैं नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, मैग्नीशियम, इन सबको वो क्या करते हैं अपनी जड़ों के द्वारा अवशोषित करके प्लांट को सप्लाई करते हैं। नेक्स्ट है भारत के पूर्वोत्तर राज्यों को जैव विविधता का द्वार कहा जाता है। तो जो भारत के जो नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं उनको जैव विविधता का द्वार कहा जाता है। आपसे पूछा जा सकता है भारत के जैव विविधता का द्वार किसको कहा जाता है? तो जो नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट हैं उनको कहा जाता है, पूर्वोत्तर राज्यों को। अगला है भारत को कितने जैव भौगोलिक क्षेत्रों में यानी कि जो बायोजियोग्राफिकल एरियाज में विभाजित किया गया है? तो इसको भारत को जो है टोटल दस जैव भौगोलिक क्षेत्रों में बांटा गया है और ये इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जा सकता है। भारत को कुल दस जो है जैव भौगोलिक क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट है जब कोई समुदाय स्थायी, परिपक्व, जटिल तथा दीर्घकालिक होता है तो उसे किस रूप में परिभाषित किया जाता है? यहाँ पर दोस्तों जब कोई समुदाय यानी जब कोई कम्युनिटी स्थायी होती है यानी परमानेंट होती है, परिपक्व यानी फुल्ली डेवलप होती है और जटिल होती है तथा दीर्घकालिक होती है यानी लंबे समय तक रहने वाली होती है, तो उसको हम कहते हैं चरम समुदाय यानी कि क्लाइमैक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है, इस टाइप के भी प्रश्न यहाँ पर आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? ठीक है, यानी एरिया वाइज जो भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है वो कौन सा है? तो मन्नार की खाड़ी वो है, ठीक है। तो भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र यानी बायोस्फीयर रिजर्व कहेंगे तो हम, वो है मन्नार की खाड़ी। किस वृक्ष को कल्प वृक्ष की उपमा दी दी गई है? तो ये है दोस्तों नारियल को, नारियल को कल्प वृक्ष की उपमा भी दी गई है। भारत में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पक्षियों के स्वर्ग के नाम से प्रसिद्ध है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि भरतपुर राजस्थान में है, इसको पक्षियों का स्वर्ग कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान जो है पक्षियों के स्वर्ग के रूप में जिसको जाना जाता है, तो केवलादेव जो है राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान से होकर कौन सी नदियां प्रवाहित होती है? तो केवलादेव जो कि हमने पढ़ा अभी राजस्थान में स्थित है, यहाँ से बाणगंगा तथा गंभीरी नदी होते हुए जाती है। नेक्स्ट है वनस्पति संरक्षण हेतु स्वस्थानीय संरक्षण पद्धति यानी इन सिटू कंजर्वेशन के अंतर्गत कौन सा स्थल सम्मिलित नहीं है? तो इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं biodiversity में। इन सिटू कंजर्वेशन और एक्स सिटू कंजर्वेशन क्या होता है? तो जो इन सिटू कंजर्वेशन होता है यानी कि स्वस्थानीय संरक्षण पद्धति, इसके अंतर्गत क्या होता है, जो हम स्पीसीज को अगर किसी पर्टिकुलर स्पीसीज को संरक्षित करते हैं तो वो उसको उसी के जो आवास होता है यानी उसी का जो हैबिटेट होता है वहीं उसी के अंदर ही हम उसको संरक्षित करते हैं, इसको कहते हैं हम इन सिटू कंजर्वेशन। यानी कि किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज को उसी उसी के जो वातावरण है जहाँ वो रहता है वहीं पर उसको अगर कंजर्व करते हैं। लेकिन अगर हम उसको वहाँ से निकाल के किसी ऐसे एटमॉस्फेयर में जो आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट उसको प्रोवाइड करता है ताकि उसके जो है स्पीसीज़ खतरे में ना हो या उसकी स्पीसीज़ को बचाया जा सके, तो उसको हम कहते हैं एक्स सिटू, यानी कि जो बाह्य स्थानीय संरक्षण है उसको हम बाह्य स्थानीय संरक्षण कहते हैं, ठीक है। तो ये होता है इन सिटू और एक्स सिटू। एक्स सिटू मतलब किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज़ को उसके प्राकृतिक आवास से निकाल कर किसी ऐसे कृत्रिम इन्वायरमेंट में रखना, यानी कि जो आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट उसके लिए बनाना ताकि उसकी स्पीसीज जो है वो संरक्षित की जा सके। तो यहाँ पर पूछ रहा है वनस्पति संरक्षण हेतु स्थानीय संरक्षण पद्धति के अंतर्गत कौन सा स्थल सम्मिलित नहीं है। तो इसमें दोस्तों जो है बॉटेनिकल गार्डन इसमें शामिल नहीं आता, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। जो बॉटेनिकल गार्डन होता है ये हमारा एक्स सिटू कंजर्वेशन का हिस्सा है, यानी कि हम किसी स्पीसीज़ को अगर संरक्षित रखने के लिए आर्टिफिशियली एक कोई गार्डन ऐसे बनाते हैं जहाँ पर इन स्पीसीज़ को कंजर्व किया जाता है, तो उसको हम कहते हैं बॉटेनिकल गार्डन। नेक्स्ट है कृत्रिम ग्रीन हाउस द्वारा वनस्पतियों का संरक्षण किस विधि के अंतर्गत आता है। तो ये देखिए जो आर्टिफिशियल ग्रीन हाउस होते हैं उसमें हम जो एक्स सिटू कंजर्वेशन के थ्रू उसमें हम जो है स्पीसीज का संरक्षण करते हैं। नेक्स्ट है भारत में कुल कितने जैवमंडल रिजर्व हैं। तो भारत में कुल कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं, तो टोटल अट्ठारह भारत में बायोस्फीयर रिजर्व हैं। नेक्स्ट है भारत में प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया था। तो भारत में प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जो स्थापित किया गया था ये नीलगिरी में किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। अगला है कार्टाजेना प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, ठीक है। तो कार्टाजेना जो प्रोटोकॉल है ये जैव सुरक्षा समझौता से संबंधित है। नेक्स्ट है किस प्रकार के जैव विविधता का उपयोग प्रजनन कार्यों में किया जाता है। तो आनुवांशिक विविधता यानी कि जो जेनेटिकल डाइवर्सिटी होती है, ठीक है, तो इसका प्रयोग है जैव विविधता का उपयोग प्रजनन कार्यों में किया जाता है। अगला है भारत का सर्वप्रथम किसने जैव भौगोलिक क्षेत्रों तथा जैव भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया था। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भारत को सर्वप्रथम किसने जैव भौगोलिक क्षेत्रों तथा जैव भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया था, तो ये किया था रोजर और पनवार ने, ठीक है। तो रोजर और पनवार ने जो है भारत को सबसे पहले जैव भौगोलिक क्षेत्रों में और जैव भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया था। इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है अरिबादा क्या है। तो अरिबादा कछुओं की कुछ प्रजातियों की व्यापक घोंसला प्रक्रिया है, ठीक है। तो ये कछुओं की एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत ये क्या करते हैं, जो समुद्र की जो भारत की कोस्टल लाइन है वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं और जो कि अपना किसी पर्टिकुलर टाइम में अपना जो प्रजनन के लिए इकट्ठे होते हैं, और ये क्या है, कछुओं की एक प्रजाति से संबंधित है। स्पेशली ये उड़ीसा और जो पश्चिम बंगाल का तट क्षेत्र है वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण हेतु उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित वर्ल्ड वाइड फंड का मुख्यालय कहाँ स्थित है। तो ये ओस्लो नॉर्वे में स्थित है, ठीक है। तो पर्यावरण संरक्षण हेतु जो वर्ल्ड वाइड फंड यानी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय है ये ओस्लो नॉर्वे में स्थित है। अगला है किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय पार्क स्थित है। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक राष्ट्रीय पार्क स्थित हैं। नेक्स्ट है जैव सुरक्षा का कार्टाजेना प्रोटोकॉल किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जाता है। तो जैव सुरक्षा का जो कार्टाजेना प्रोटोकॉल है ये पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जाता है। तो आ सकता है कार्टोजेना प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? तो ये जैव सुरक्षा से संबंधित है। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity किस शहर में स्थित है? तो जो national centre for marine biodiversity है ये जामनगर गुजरात में स्थित है। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, उड़ने वाली छिपकली जिसे ड्रैको यानी ड्रैको कहा जाता है वह भारत में कहाँ पाई जाती है? तो ये भारत के पश्चिम घाट के वनों में पाई जाती है, उड़ने वाली छिपकली जिसको ड्रैको कहा जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो नागार्जुन सागर जो है भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और ये स्थित है आंध्र प्रदेश में। इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, जिम कॉर्बेट उत्तराखंड उन्नीस सौ छत्तीस में जो स्थापित हुआ था, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान व प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत अधिसूचित प्रथम राष्ट्रीय रिजर्व है। इसका पहले जो नाम था वो हेली राष्ट्रीय उद्यान था। ठीक है, तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है जो भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान था जो कि उन्नीस सौ छत्तीस में स्थापित हुआ था, और इसको प्रोजेक्ट टाइगर जो कि नाइनटीन सेवेंटी थ्री में स्थापित हुआ था, इसके अंतर्गत इसको प्रथम टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, विश्व का कौन सा द्वीप केवल पक्षियों के लिए आरक्षित है? तो कजिन द्वीप जो है ये जो सेशल्स में स्थित है ये पक्षियों के लिए आरक्षित है। तो इंपॉर्टेंट है, अच्छा प्रश्न है, कौन सा ऐसा द्वीप है जो केवल पक्षियों के लिए आरक्षित है? तो कजिन द्वीप जो कि सेशल्स में स्थित है। अगला है, भारत में पक्षियों का प्रथम वनारण्य कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था वेंदाथंगल जो कि तमिलनाडु में स्थित है। तो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, पक्षियों का प्रथम वनारण्य कहाँ स्थापित किया था? तो वेंदाथंगल जो है तमिलनाडु में इसको स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कितने राज्यों में विस्तृत है? तो भारत का प्रथम जो जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र था जो कि नीलगिरी है, ये कितने राज्यों में फैला हुआ है? तो ये तीन राज्यों में फैला है, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल में। तो ये तो दोस्तों biodiversity से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.